कश्मिर वसले के बीच भारत और पाकिस्तान के बीच तनाव स्टिखर पर है इसी बीच पाकिस्ताने सीमा के करीब पाथन कोड एरबैस पर अमेरिका से मिले आधुनिक तक्नीकी वाले आठ पाचे हेलिकॉप्टर तैनात हो गए है इन हेलिकॉप्टर की तैनाती से पाकिस्तान में दहसर फैल गई है आईए जानते हैं इस हेलिकॉप्टर में ऐसा क्या है जो पाकिस्तान को दहसर में डाल दिया है नमबर एग, यह हेलिकॉप्टर टैंक ले जाने वाले और छिपकर लड़ने वाले दुस्मनों के लिए काल का काम करेगा नमबर दो, इस हेलिकॉप्टर में एक खास थर्मल एमेजिंग सेंसर लगा होता है जो छिपे हुए दुस्मनों को पल भर में ठून निकालता है कुल मिलाकर यह हेलिकॉप्टर इनीमी फाइंडर का काम करता है नमबर दीन, यह हेलिकॉप्टर लेजर गाइडेड हैल फायर मिशाइल, हाइटर सेवन्टी, एंटी आर्मेर रोकेट और तीस मीमी गन से दुस्मनों को तबाह कर सकता है नमबर चार, इसमें 30 मिलीमीटर की M230 ओटोमेटिक गन भी लगी है, जिससे 1200 राउंड फायरिंड की जा सकती है नमबर बांच, यह हेलिकॉप्टर हर मोसम और रात में उडान भरने में शक्षम है, इसलिए इसका किसी भी सेन्ज मिशन में इस्तमाल किया जा सकता है नमबर चे, यह हेलिकॉप्टर 280 किलोमेटर प्रती घंटा की रफ्सार से उडान भरता है, यानि पलक जफकते ही गायब होग सकता है नमबर साथ, खास तक्निकी के चलते ही आसानी से रेडार की पकट में नहीं आता नमबर आट, अपाचे डेटा नेटवर्किंग की मदद से जंग के मैडान के तस्वीरे भी हासिल कर सकता है नमबर टो, यह हेलिकॉप्टर 16 ADM 114R Health Fire दो मिसाइस ले जाने में सक्षम है कुल मिलाकर यह हेलिकॉप्टर दुस्मनों की नाग में दम करने को तैयार है 2020 तक भाचे सेना के काफिले में 22 अपाचे हेलिकॉप्टर सामिल कर लिये जाएंगे तो पाकिस्तान अब जरा संभल के क्योंकि अब आ रहा है अपाचे तीम खबर अपडेट